Hi everyone, welcome back to my channel. So कैसे हो आप लोग? I hope आप सब ठीक होंगे। सो, आज की इस वीडियो में आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ ये डे टाइम के लिए simple makeup look. सो मैं अपनी डेली लाइफ में इसी तरीके से मेकअप करना पसंद करती हूँ। सो, अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो please take a moment to subscribe my channel. Without any further ado let's get started. Okay, firstly मैंने यहाँ पे लगाया है wow का vitamin C face serum. So so, काफ़ी ज़्यादा अच्छा सीरम है गाइज़ ये। एंड उसके बाद मैं यूज़ करूँगी मेरा current favourite moisturiser joy skin fruit का। बाय the way मैं यहाँ पे मेकअप करते करते मम्मी से भी बात कर रही थी। सो, mosturizer मैंने अच्छे से लगा लिया है फेस पर। अगर आप कोई भी मेकअप करते हो ना, चाहे वो सिंपल हो चाहे वो हैवी हो, तो आपको मॉइस्चराइज़र कभी भी स्किप नहीं करना है। सो mosturizer लगाने के बाद मैं यूज़ करूँगी wet n wild का dewy illuminax primer और ये मेरा सेकेंड ट्यूब है जो ऑलमोस्ट ख़त्म होने को आया है। तो आप जान ही सकते हो कि ये कितना ज़्यादा अच्छा वाला प्राइमर होगा। ड्राई स्किन वालों के लिए बेस्ट प्राइमर है और लगाने के बाद आप ग्लो देखो कितना ज़्यादा अच्छा आता है। इसको आप एज अ हाइलाइटर की तरह भी यूज़ कर सकते हो। Then उसके बाद मैं यूज़ करूँगी मेबलिन का super stay twenty four hours foundation और ये ना बहुत ही कम अमाउंट में लगता है, जो कि दूसरे फाउंडेशन थोड़े ज़्यादा अमाउंट में लगते हैं। जब मैंने पहली बार लगाया था ना तो ज़्यादा अमाउंट में मेरे से लग गया था और फेस काफ़ी ज़्यादा वाइट वाइट हो गया था। तो आपके पास अगर ये फाउंडेशन है या फिर आप ले रहे हो तो ये बहुत ही कम अमाउंट में ही लग जाता है और इसकी कवरेज बहुत ज़्यादा अच्छी है गाइस। फुल कवरेज फाउंडेशन है ये। और फेस कवरेज देख सकते हो, दूसरे साइड का फेस मेरा और इस वाले जहाँ पे मैंने फाउंडेशन लगाया। Then उसके बाद कॉम्पैक्ट पाउडर से मैं सेट करूँगी और मैं ज़्यादा फाउंडेशन लगाना डेली में पसंद नहीं करती हूँ, मैं बीबी क्रीम ही यूज़ करती हूँ। सो या एंड नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी eyebrow pencil wet n wild की। तो आईब्रो पेंसिल ये वाली बहुत ज़्यादा अच्छी है गाइस, बिगनर हो तो आप इसको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करो, बहुत अच्छी है। दूसरे साइड पे आपको स्पूली ब्रश भी मिल जाता है। सो, उसके बाद ये मैंज का professional eyeshadow palette मैं यूज़ कर रही हूँ। हालत देख लो आप कितनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है because मैं इतना इसको यूज़ कर चुकी हूँ। उसमें से मैंने जो ख़त्म हो गया ना वो शेड लिया है और एज अ ब्लशर की तरह मैं इसको अप्लाई करूँगी। उस वाले ही शेड को मैं ब्लशर की तरह ही यूज़ करती हूँ ज़्यादा, जो कि पूरा ख़त्म हो गया। उसके बाद हाइलाइटर के लिए मैंने wet n wild का प्रीशियस पेटल्स हाइलाइटर लिया है और आज मैं ब्रश से ब्रश से नहीं लगा रही हूँ, हाथों से ही लगा रही हूँ और बहुत ही कम अमाउंट में लगा रही हूँ क्योंकि डे Daytime Makeup है तो हाइलाइटर लगाना मुझे पसंद है, इसलिए थोड़ा सा ही अमाउंट में मैं हाइलाइटर लगाऊंगी। और उसके बाद ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड कर लूँगी ताकि कोई हार्श एजेस ना दिखे उस पर अगर होगा तो। Then उसके बाद ये वाला शेड लिया है मैंने और इसको ना मैं अपनी क्रीज लाइन के ऊपर लगा रही हूँ और बहुत ही कम अमाउंट में ही मैं लगा रही हूँ क्योंकि Daytime Makeup है, ज़्यादा हैवी मेकअप अच्छा नहीं लगता है डे टाइम पर सिंपल में।
तो उसके बाद ये शेड लिया है जो कि ना बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल सा स्किन शेड है, आप देख सकते हो। ये लगाओगे ना आप, सामने वाले को पता ही नहीं चलेगा ज़्यादा आपने कुछ आइज़ पर लगाया हुआ है, दिखेगा बट उतना ज़्यादा नहीं। और स्किन शेड है ये, आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है ये। तो इसको मैं पूरी अपनी आईलिड पर लगाऊंगी। और ये वाले eyeshadow palette को ना मैंने अली एक्सप्रेस से लिया था, जो कि I think अब इंडिया में बैन हो चुकी है। तो ये काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस में मुझे मिला था। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी आईलाइनर Lakme इंस्टा का, अगेन अफोर्डेबल की ही रेंज में ही आता है। मैंने जितने भी आईलाइनर ट्राई किए हैं ना, तो मुझे Lakme इंस्टा का ही ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि ये अफोर्डेबल भी है और इसमें क्वांटिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है। उस अच्छे से मैं बेसिक सा एक आईलाइनर ड्रॉ कर लूँगी इससे। Then उसके बाद जो स्किन शेड मैंने आईलिड पर लगाया था ना, वही शेड को मैं अपनी लोअर लैश लाइन पर लगाऊंगी, because मुझे काजल लगाना उतना पसंद नहीं है और मेरे आइज़ पर काजल उतना अच्छा नहीं दिखता है। सो नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी मस्कारा। मस्कारा लगाओगे ना तो आइज़ एक अलग ही दिखती है, मतलब जो लैशेज़ है ना हमारी एकदम लेंथ लेंथ में अच्छी लगती है। तो मस्कारा आपको लगाना चाहिए डेली उसमें अगर आप मेकअप कर रहे हो। उसके बाद makeup fixer मैंने यूज़ करा है blue heaven का। आप कोई भी मेकअप करते हो ना, वो makeup fixer क्या करता है, आपके मेकअप को अच्छे से लॉक कर देता है। Then lip shade के लिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा डार्क लिप शेड ले रही हूँ, जो कि है sugar pop की liquid lipstick in the shade zero five. I think इसमें uh, और भी शेड्स, बहुत सारे शेड्स आते हैं, बट ये वाला शेड मैंने लिया था ट्राई करने के लिए, बट ये लिपस्टिक बहुत ज़्यादा अच्छी है। सो uh, यहाँ पे मैं झुमका अपने वेयर कर लूँगी। So guys here is my final look. कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम हैंडल आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और सब्सक्राइब के बाजू में जो बेल बनी होगी उसको भी हिट कर देना, ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँगी ना तो आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। सो मैं मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.